कई लोग मुझसे एक सवाल पूछते हैं, प्रॉफिट को कैसे बढ़ाएं? प्रॉफिट को बढ़ाने का एक बहुत सिंपल सा फॉर्मूला होता है, improvement in profit equals to increase in revenue, reduction in cost and improve in customer retention. आपको सिर्फ ये तीन चीज़ों पे ध्यान रखना होता है, कैसे आप अपने रेवेन्यू को इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे आप अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं और कैसे आप अपने कस्टमर रिटेंशन को बढ़ा सकते हैं। आ-, आप सिर्फ इस सिंपल फॉर्मूला को माइंड में रखेंगे तो आप प्रॉफिटेबिलिटी को अचीव कर लेंगे। आइए समझते हैं इंप्रूवमेंट इन रेवेन्यू। रेवेन्यू में इंप्रूवमेंट हम लोग कैसे ला सकते हैं। आपके पास जितना भी डेटा है लीड्स का, अपॉर्चुनिटीज का, क्लाइंट्स का, वो प्रॉपरली सेगमेंटेड होना चाहिए। आपके पास सोर्स वाइज डेटा होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए मेरा कौन सा लीड कहाँ से आया है, किस सोर्स से आया है। आपको ये पता होना चाहिए आपका कौन सा लीड अपॉर्चुनिटी किस स्टेटस के साथ में डेटाबेस में है। आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो डेटा है वो क्या कैटेगरी में फॉल करता है, एज क्या है, जेंडर क्या है, dream क्या है, desire क्या है, कंसर्न्स क्या है, ये सारा आपके पास डेटा सेगमेंटेड होना चाहिए। आपको ये भी पता होना चाहिए कि डेटा किस इंडस्ट्री, किस बिजनेस, किस प्रोफेशन को बिलोंग करता है। ये आपको हेल्प करेगा बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए, बिजनेस में आपके रेवेन्यू को इंक्रीज करने के लिए। अगर आप अपनी सेल्स एंड मार्केटिंग कॉस्ट को ऑप्टिमाइज कर लेते हैं तो बहुत हद तक आपने अपनी कॉस्ट को ऑप्टिमाइज कर लिया है, क्योंकि इन सेल्स एंड मार्केटिंग एक पूरे बिजनेस का बहुत बड़ा खर्चा होता है। यहाँ पे आपको कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ों पे ध्यान रखना होता है। आपको एम्प्लॉय परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग पे ध्यान रखना होता है। अगर आपने एम्प्लॉय परफॉर्मेंस को मॉनिटर कर लिया और वहां से ऑप्टिमाइज्ड रिजल्ट निकाल लिए तो आप एक बहुत बड़ी कॉस्ट को कम कर लेते हैं, क्योंकि आपके सेम नंबर ऑफ एम्प्लॉयज एक बड़ा रेवेन्यू जनरेट करते हैं। यहाँ से आपकी जो मैन पावर की कॉस्ट होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। Efficient use of leads opportunity, जो आप लीड्स और अपॉर्चुनिटी के लिए खर्चा करते हैं मार्केटिंग में इतना सारा, अगर आप उसको ऑप्टिमम यूज कर लेते हैं, आपका अगर लीड टू क्लाइंट रेशो को आप दो परसेंट, तीन परसेंट या पाँच परसेंट से भी बढ़ा पाते हैं उसी कॉस्ट में, तो आपने रेवेन्यू और प्रॉफिट में एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर लिया है। इसीलिए आपको एफिशिएंट यूज पता होना चाहिए। ऑटोमेशन ऑफ रिपीटेटिव टास्क, ऐसी कौन-कौन सी रिपीटेटिव टास्क है आपके बिजनेस में, वो आइडेंटिफाई कीजिए, उसको ऑटोमेट कर दीजिए। उसको आप ऑटोमेट करेंगे, आपकी कॉस्टिंग ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगी। ये वो तरीके हैं जिनसे आप अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं। अब हमको देखना है कि इंप्रूवमेंट इन कस्टमर रिटेंशन हम लोग कैसे लेकर के आएंगे। कस्टमर के साथ में अगर हम लोगों को रिलेशंस को इंप्रूव करना है, कस्टमर रिटेंशन को इंप्रूव करना है, तो हमको कम्युनिकेशन को सबसे पहले ऑटोमेट कर देना चाहिए, ताकि हमारे सारे कम्युनिकेशन टाइमली मैनर में कस्टमर के साथ में हो पाए। हमारी अगर कोई ऑनबोर्डिंग प्रोसेस है, हमारी कोई पोस्ट सेल प्रोसेस है, तो हमको उसे ऑटोमेशन मोड पे डाल देना चाहिए ताकि हमारी जो प्रोसेस है वो ऑटोमेटिकली टाइम टू टाइम हो पाए। क्योंकि कई बार ये होता है और कई बार ये देखा गया है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में होता है कि जब सेल्स करनी होती है तब तो सेल्समैन बहुत ज़्यादा कनेक्ट करता है, बहुत ज़्यादा सर्विस देने की कोशिश करता है, बट जैसे ही सेल्स हो जाती है तो वो उतना ज़्यादा फोकस नहीं कर पाता उस कस्टमर पे, जो रिटेंशन के लिए बहुत ज़्यादा घातक होता है। तो वहाँ पे आप ऑटोमेशन को इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे ही आप ऑटोमेशन प्रोसेस को लेकर के आते हैं तो आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। यहाँ पे आपका रिटेंशन बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। उसके बाद आपको जो हेल्दी रिलेशनशिप मेंटेन करनी है उसके लिए आपको कस्टमर के साथ में कम्युनिकेट करना होता है, कस्टमर के फीडबैक्स लेने होते हैं, कस्टमर के सजेशंस लेने होते हैं, कस्टमर को कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन देनी होती है, कस्टमर को उसके स्पेशल डेज पर कम्युनिकेट करना होता है, कुछ फील गुड हम लोगों को कस्टमर को कराना होता है। ये सारी चीज़ों को भी आप ऑटोमेट कर सकते हैं। अगर ये प्रोसेस को भी आपने ऑटोमेट कर दिया और ये डेटा सारा आपके पास होता है, सो आपका कस्टमर बहुत ज़्यादा हैप्पी होगा और आपके साथ लंबे समय तक टिका रहेगा। अगर एक कस्टमर आपके साथ लंबे समय तक टिका हुआ है तो वो आपके प्रॉफिट पे एक बहुत बड़ा इफेक्ट डालता है। इस टॉपिक पे अगर आप और भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं या आप चाहते हैं कि हम आपको बताएं कि आप अपने बिजनेस को कैसे ऑटोमेट कर सकते हैं, कैसे आप अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं, तो ऐसी इंफॉर्मेशन के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें, वहां पे इंफॉर्मेशन फिल करें, हम आपको कनेक्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने बिजनेस में इस छोटे से सिंपल से फॉर्मूला को इंप्लीमेंट करके एक बहुत अच्छी ग्रोथ को अचीव कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए, लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए, बेल आइकन को प्रेस करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।